फेम के बाद विराट कोहली हुए घमंडी, बड़े प्लेयर्स ने किया बड़ा खुलासा। नमस्कार, मेरा नाम है प्रियांशु नवानी और आप देख रहे हैं Sports Yaari. देखिए, बहुत से एक्स क्रिकेटर्स ने विराट कोहली को लेके अपने अपने बयान दिए। हालांकि विराट कोहली हमेशा सुर्खियों में रहते हैं और एक ही बात चलती है कि विराट कोहली अपने करियर के इनिशियल स्टेज में कहीं ना कहीं थोड़े से एरोगेंट थे, थोड़े घमंडी थे। एंड इवन कुछ एक्स प्लेयर्स ने यह भी बताया है कि विराट कोहली को जब कप्तानी मिली, जब फेम मिला, तो उनमें थोड़ा बहुत घमंड आ गया और वो CHEEKU से कहीं ना कहीं विराट कोहली बन गए और बॉन्ड भी विराट कोहली के इसी कारण बहुत सारे खराब भी हुए। लेकिन कंफ्यूजन वहां पे क्रिएट होता है कि विराट कोहली लोगों से दोस्ती निभाते हैं या दुश्मनी, क्योंकि कुछ लोगों ने, कुछ एक्स क्रिकेटर्स ने यह भी बताया है और कुछ करंट क्रिकेटर्स ने यह भी बताया है कि भैया विराट कोहली एक बहुत अच्छे इंसान हैं, अभी भी कहीं ना कहीं डाउन टू अर्थ है और उनसे उनकी दोस्ती काफी ज्यादा अच्छी है। लेकिन पहले बात कर लेते हैं कि किन किन खिलाड़ियों की स्टेटमेंट से, किन किन एक्स खिलाड़ियों की स्टेटमेंट से यह लगता है, यह सवाल मन में आता है कि क्या विराट कोहली पहले सच में घमंडी थे और बाद में अब जाके बदलाव आया है। पहले जरा वो स्टेटमेंट्स देख लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं यूवी पाजी की स्टेटमेंट। यूवी पाजी ने एक बार यह स्टेटमेंट दी थी, कहा था दोस्ती को लेके, विराट कोहली के साथ दोस्ती को लेके ही कहा कि विराट मेरा बहुत अच्छा दोस्त था, बट मेरी दोस्ती CHEEKU से थी, बट अब वो बहुत विराट बन गया है। मतलब ये कि भैया मेरी दोस्ती विराट कोहली से थी, मेरा बहुत अच्छा दोस्त था वो, लेकिन अब वो CHEEKU से बहुत ज्यादा विराट बन चुका है। मतलब यहाँ पे तंजी कसा है युवराज सिंह ने विराट कोहली को एक इंटरव्यू में, जहां पे विराट कोहली को लेके यही कहा कि मेरी दोस्ती थी, बहुत अच्छा दोस्त था। तो यहाँ पे युवराज सिंह का मतलब तो यही था कि विराट कोहली में थोड़ा सा बाद में जाके घमंड आ गया, कप्तानी मिलने के बाद घमंड आ गया। और कहीं ना कहीं यहाँ पे युवराज ने विराट कोहली पे एक बड़ा सवाल तो उठाया, जिसकी वजह से एक प्रश्न चिन्ह विराट कोहली के बिहेवियर को लेके बहुत बड़ा बन गया। बट लेकिन देख लेते हैं कि युवराज सिंह के अलावा और किसी ने क्या कहा है। वहां पे नाम आता है पार्थिव पटेल का भी, जो कि आरसीबी के लिए खेल चुके हैं। उन्होंने भी स्टेटमेंट देते हुए बताया कि जब वो आरसीबी के लिए खेलते थे तब कहीं ना कहीं एबी डिविलियर्स, विराट कोहली और क्रिस गेल, ये तीन चार खिलाड़ी थे जिनको बहुत ऊपर रखा जाता था और बाकी खिलाड़ियों को कहीं ना कहीं उस तरह से ट्रीट नहीं किया जाता था, वो टीम आपको नहीं दिखती थी, इसीलिए शायद शायद अभी तक ये ट्रॉफी नहीं जीत पाए हैं, है ना। तो बहुत बड़ा सवाल ये उठा है कि भाई तीन चार प्लेयर्स हैं जिनको लाइमलाइट मिली हुई है, लेकिन बाकी खिलाड़ियों को कभी इस टीम में लाइमलाइट मिली ही नहीं। और पार्थिव पटेल ने भी ये बोला कि जब मैं खेलता था उस टीम से तब भी ये तीन चार प्लेयर्स ही थे जिनका नाम थोड़ा आगे रहता था, बट बाकी खिलाड़ियों के बारे में इतने ज्यादा बात नहीं होती थी, ज्यादा ध्यान नहीं दिया जाता था और स्पेशल प्रेफरेंस उन तीन चार खिलाड़ियों को ही मिलती थी।
लेकिन ये तो थी यूवी पाजी की और पार्थिव पटेल की स्टेटमेंट। वैसे तो आप सभी को पता होगा कि मिश्रा साहब ने भी बहुत कुछ बोला है विराट कोहली को लेके, बहुत सारी बातें की कि विराट कोहली का किस तरह का रवैया हो चुका है। थोड़ा सा कहीं ना कहीं बात लग रहा था, उनकी बातों से लग रहा था कि फेम मिलने के बाद थोड़ा सा विराट कोहली में घमंड आ गया, जो कि उनकी बातों से लग रहा था, मिश्रा जी की बातों से। बट लेकिन आपको बताते हैं कि जिन लोगों ने विराट कोहली को लेके हाल फिलहाल में कुछ ऐसी स्टेटमेंट्स दी हैं जिससे आपके मन में डाउट क्रिएट होता है कि क्या इन बातों में सच है या झूठ है, कुछ समझ नहीं आता है, कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है। देख लेते हैं भाई कि विराट कोहली के बारे में किन किन ने अच्छा बोला है। उनके एक बहुत ही क्लोज फ्रेंड ने अंडर 15 के टाइम पे उनके क्लोज फ्रेंड थे जो कि उनको थोड़े दिनों पहले मिले, थोड़े दिनों पहले मिले और उन्होंने वो इमेज पोस्ट भी की विराट कोहली के साथ और विराट कोहली को लेके बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें भी लिखी कि विराट कोहली का कितना अच्छा बिहेवियर है, उस टाइम पे भी बहुत अच्छे बिहेवियर के साथ थे और अभी जब मिले तब भी बहुत चीजें सही रही। तो विराट कोहली का रवैया कहीं ना कहीं ऐसा समझ आता है कि कुछ बदला नहीं है, ज्यादा बदलाव नहीं आया है। तो ये तो उनके एक दोस्त ने खुलासा किया जो कि बहुत पहले उनके दोस्त थे और विराट कोहली के बिहेवियर को लेकर उन्होंने बहुत सारी अच्छाइयां भी बताई कि पहले क्या बॉन्ड था, अब कैसा बॉन्ड है, अभी भी अच्छा बॉन्ड है और बहुत समय बाद मिलने के बाद उन्हें कैसा फील हो रहा है वो भी उन्होंने बताया। बट लेकिन इनके अलावा जो विराट कोहली की अगेंस्ट टीम वाले भी हैं ना, जो यंगस्टर्स भी हैं, उन्होंने भी कहीं ना कहीं विराट कोहली को लेके बहुत बड़ी बड़ी बातें बताई है कि विराट कोहली का बिहेवियर किस तरह से अच्छा है। शशांक की बात कर लेते हैं। शशांक सिंह एक बहुत बड़ा नाम आपको दिखा इस IPL के अंदर, जिस हिसाब से पंजाब किंग्स के लिए खेला, उन्होंने भी विराट कोहली को लेके यही कहा कि during IPL I talk to Virat भाई for 40 minutes and I did not even realise when 40 minutes passed because he is so friendly and it is like my best friend. He gives me a lot of tips and he is humble and so kind when I was talking to him. उन्होंने ये बताया शशांक सिंह को लेकर कि IPL के दौरान उन्होंने विराट कोहली से बहुत देर तक बात करी और ऐसा लगा ही नहीं कि इतना टाइम बीत गया उस टाइम बात करते करते, और बहुत फ्रेंडली लगा विराट कोहली का नेचर, ऐसा लगा कि मैं अपने बहुत खास दोस्त से ही बात कर रहा हूँ। विराट कोहली ने बहुत सारी टिप्स भी दी और विराट एक बहुत हम्बल इंसान है और बहुत अच्छा लगा उनसे बात करके, और विराट कोहली की यहाँ पे तारीफ ही बताई उन्होंने और यही बताया कि विराट कोहली कितने हम्बल इंसान हैं। शशांक सिंह ने विराट कोहली को लेके ये कहा। लेकिन विराट कोहली के एक और करीबी दोस्त ईशांत शर्मा ने भी विराट कोहली को लेकर एक बात कही थी। एक इंटरव्यू में एक उन्होंने बात कही, एक पॉडकास्ट शो में थे, उन्होंने वहां पे ये कहा कि अंदर से वो वेस्ट दिल्ली का ही लड़का है, हमारा जो सेंस ऑफ ह्यूमर है वो हम ही समझ सकते हैं। ईशांत शर्मा का आपको याद होगा कि ईशांत शर्मा विराट कोहली इस IPL के अंदर भी जो बैंटर हुआ था उन दोनों के बीच, वो बड़ा फनी बैंटर हुआ था जब वहां पे ईशांत शर्मा को लगातार विराट कोहली अपने शॉट्स खेल रहे थे, लेकिन फिर ईशांत शर्मा ने जब विराट की विकेट ली तो ईशांत शर्मा भी जाके उनसे थोड़े मजे लेते हैं और विराट कोहली भी वहां पे हंसते हैं और हंस के वो बैंटर पास हो जाता है। ईशांत शर्मा, विराट कोहली दोनों दिल्ली के लड़के, ईशांत शर्मा विराट के अंडर खेले हुए भी है टेस्ट CRICKET के अंदर, तो दोनों की बॉन्डिंग बहुत अच्छी है। तो ये भी कुछ लोग हैं, ये भी कुछ खिलाड़ी हैं, एक्स क्रिकेटर्स हैं, जिन्होंने विराट कोहली को लेके उनका रवैया बताया कि कितने हम्बल है वो और कितनी ज्यादा उनकी बनती है विराट कोहली से। तो यहीं पे कंफ्यूजन पैदा होती है कि विराट कोहली लोगों से दोस्ती रखते हैं या दुश्मनी, या पहले जो मर्जी था कि भैया क्या विराट कोहली उस समय थोड़ा फेम मिलने के कारण घमंडी हो गए थे या नहीं। अपनी कमेंट सेक्शन में आप भी राय जरूर रखिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों का इस चीज को लेके अपना अपना मत है। सो अभी फिर आपसे इजाजत लेंगे। जय हिंद, जय भारत।